फौजियों को जय हिंद, नमस्कार। तरुणा डिफेंस एकेडमी के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। यहाँ पर हम आज लगाने वाले हैं आपका लाइव क्लास में मॉडल पेपर आर्मी का रहेगा आपका, क्योंकि एग्जाम में अब दो चार दिन ही बचे हैं, टाइम बहुत कम है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी तैयारी कैसी है। आप ऐसे ही मानो कि एग्ज़ाम हॉल में बैठकर एग्ज़ाम दे रहे हो, ऐसी फील आएगी आपको। एकदम आर्मी के लेवल का पेपर यहाँ पे बनाया गया है, बहुत ही शानदार तरीके से ईमानदारी के साथ आपको लाइव चैट बॉक्स में अपने आंसर देना है। नए स्टूडेंट के लिए मैं एक बार बता देती हूँ कि जीके के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, पंद्रह क्वेश्चन आएंगे जीएस के आपके एग्ज़ाम में, और मैथ्स के आएंगे आपके, सॉरी मैंने जीएस लिख दिया, पंद्रह क्वेश्चन जीएस के और पंद्रह क्वेश्चन आएंगे मैथ के, और रीजनिंग के आएंगे आपके पाँच क्वेश्चन। ये आपका एग्जाम पैटर्न रहेगा, पंद्रह पंद्रह और पाँच, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जितने क्वेश्चन आए उतने ही करना है एग्जाम में, आपको ज़्यादा मत करना। अगर आपको लगता है कि एकदम परफेक्टली सही है वही करना, क्योंकि अगर आपने गलत कर दिया तो माइनस मार्किंग भी है, उसका ध्यान रखना, ठीक है। तो सभी को ऑल the best और स्टार्ट करिए कि टारगेट रखें पैंतालीस से ज़्यादा ही हम सही कर पाएँ। लगभग यहाँ पे आप जितने सही करेंगे ऑलमोस्ट एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी इतने ही आपके एग्जाम में रहेंगे। चलिए क्वेश्चन आपका आपके सामने आ चुका है। बाल दिवस चौदह नवंबर को किस महापुरुष के जन्म दिवस पर मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके सामने इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल या गांधी जी। तो ये सभी को पता है जवाहरलाल नेहरू, जिनको हम चाचा नेहरू कहते हैं, इन इनको बच्चों से बहुत लगाव था ऐसा माना जाता है, इसलिए जो है चौदह नवंबर को इनका जो जन्मदिन है उस पर हम महा इन महापुरुष के जन्मदिवन जन्म दिवस पर बाल दिवस मनाते। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं कि बाल दिवस कब मनाया जाता है, तो चौदह नवंबर को मनाया जाता है। बी ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने आ चुका है। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक कौन है? इसके ऑप्शन हम देखेंगे, उससे पहले एक बार जो भी कैंडिडेट के पास बुक नहीं है बुक ज़रूर पढ़ के जाएं। अभी चार पाँच दिन का आपके पास टाइम है तो जल्दी से जो है रिवाइज कर लें, ई बुक ले लें। बुक लेने का टाइम अब आपके पास नहीं रहा है, जिनका एग्जाम पास है वो लोग एक बार ई बुक ले लें और जल्दी जल्दी जो है रिवीजन करें। एक दो दिन में जो है सारे क्वेश्चन, पच्चीस सौ क्वेश्चन है ग्रीन वाली बुक में, पच्चीस सौ क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन सारे एक बार पढ़ लें। और जो है आर्मी की ये येलो बुक है, इसके पेपर सेट जल्दी जल्दी लगाएं, दो चार दो चार पेपर जितने भी आप लगा पाएँ उतने पेपर लगाएं। ट्वेंटी रुपये में ये ई बुक मिल जाएगी और ये वाली आपको मिल जाएगी थर्टी रुपये में, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए उन्नीस रुपये में यहाँ पे साइंस की ई बुक लाई गई है इंग्लिश मीडियम में, ठीक है। तो ये आप ले सकते हैं। इसको मैं डिलीट कर देती हूँ, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। इसको डिलीट कर देते हैं। चलिए तीसरे दूसरे क्वेश्चन के ऑप्शंस आपको देखने थे, चार्ल्स डार्विन, अरस्तु, रूसो या प्लेटो। आपको पता है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक चार्ल्स डार्विन के द्वारा लिखी गई है। ए ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय थल सेना के उत्तरी कमान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हैं शिमला, देहरादून, उधमपुर, लखनऊ। आप आप आर्मी में भर्ती होने वाले हैं थोड़े ही दिनों में, तो आपको पता होना चाहिए उधमपुर जो है, क्या उधमपुर जो है वो भारतीय थल सेना के उत्तरी कमान का मुख्यालय। सी ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? नेपच्यून, यूरेनस, जुपिटर या वीनस? तो नेपच्यून है, आप सभी को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? शेर, भालू, गेंडा, हिरण। बताएंगे तो ये गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, सी ऑप्शन राइट रहेगा। जामा मस्जिद कहाँ स्थित है? दिल्ली, आगरा, फतेहपुर सीकरी, अजमेर। जल्दी से जवाब देंगे तो दिल्ली में है जामा मस्जिद। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री या राज्यसभा अध्यक्ष? तो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ए ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आर्मी के एग्जाम में दो बार पूछा जा चुका है पहले। सेंट कैथेड्रल चर्च कहाँ पर स्थित है? मुंबई, गोवा, दिल्ली, भोपाल। जवाब देंगे जल्दी से। तो ये गोवा में है। कहाँ पे है? गोवा में बहुत ही प्रसिद्ध चर्च है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका के प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति कौन थे? Neil Mandela, Barack Obama, Nelson Mandela, Robert Koch. अब ये दो ऑप्शन देखो, मंडेला मंडेला लास्ट में दिया हुआ है, लेकिन आगे नाम नील और नेल्सन, तो आपको ध्यान रखना है कौन सा है, नेल्सन। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। बहुत बढ़िया, चलो सभी फौजी इसका राइट आंसर कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय मानक समय यानी कि ग्रीनविच समय से कितना आगे आपको बताना है। जो भारतीय मानक समय है वो ग्रीनविच समय से कितना आगे है? जवाब देंगे जल्दी से। चार घंटे, साढ़े चार घंटे, पाँच घंटे या साढ़े पाँच घंटे। तो पता होना चाहिए साढ़े पाँच घंटे आगे। जब भूगोल हम पढ़ने जाते हैं तो सबसे पहले जो है हम ये ग्रीनविच रेखा और समय वगैरह ही पढ़ते हैं, तो साढ़े पाँच घंटे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के द्वारा बनाए गए यूएवी का नाम क्या है? यूएवी का नाम बताएंगे, त्रिशूल, मैत्री, निशांत या उड़ान। जवाब देंगे तो हाँ बिल्कुल निशांत जो है वो भारत के द्वारा बनाए गए यूएवी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह आकार एवं द्रव्यमान में लगभग पृथ्वी के समान है? देखो सौर मंडल वाला टॉपिक मैंने आपको करवा दिया है, जितने भी क्वेश्चन बनते हैं टॉपिक वाइज क्लास लेना उसमें से आ जाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी करवाया है कि कौन सा ग्रह पृथ्वी के लगभग आकार और द्रव्यमान में समान है, जिसको हम पृथ्वी की बहन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पृथ्वी की बहन भी। तो ये शुक्र ग्रह है, ऑप्शन की जरूरत भी नहीं है, करवाया हुआ है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या अथर्ववेद? जवाब देंगे, जल्दी से जवाब दीजिए। तो ऋग्वेद सबसे पुराना प्राचीन है। ए ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ? जवाब देंगे, ऑप्शन सारे आपके सामने हैं, जल्दी से थोड़ा जल्दी कीजिए। प्रथम विश्व युद्ध जो है वो 28 जुलाई 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चला था। तो ए ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे। बहुत बढ़िया। लास्ट क्वेश्चन जीके का आ चुका है, दिलवाड़ा के जैन मंदिर कहाँ स्थित है? बताएंगे। दिलवाड़ा के जैन मंदिर जम्मू कश्मीर, माउंट आबू, कोणार्क या रामेश्वरम? देखो ये ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे सूर्य मंदिर है। क्या है? सूर्य मंदिर। ये भी बार बार पूछा जाता है तो इसको नोट कर लेना। सूर्य मंदिर कहाँ पे है? कोणार्क उड़ीसा, प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है ये, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे कौन सा आंसर राइट होगा वो आपको बताना है। दिलवाड़ा के जैन मंदिर पूछा है तो ये माउंट आबू में है, पता ही है माउंट आबू में, ठीक है। बी ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे। एक बार ईमानदारी से पहले बता दो कि पंद्रह में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं जीके में, ईमानदारी से बताएंगे। चलिए अब यहाँ पे सामान्य विज्ञान आपका आ चुका है भाग दो, इसके अंदर हम देखते हैं सोलहवां क्वेश्चन। असुमेलित को छांटना है आपको, मतलब जो सुमेलित नहीं है वो अलग करना है, ठीक है। यहाँ पे दिए हुए हैं आपको विटामिन्स के नाम, यहाँ पर दिए हैं विटामिन की कमी से होने वाले रोग, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि विटामिन ए जो होता है, विटामिन ए, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, जल्दी से बताएंगे। विटामिन ए की कमी से, फिर विटामिन डी, फिर ई और फिर के का आपको बताना है, जल्दी से जवाब देंगे। तो देखो विटामिन ए की कमी से जो रोग होता है उसका नाम होता है रतौंधी। क्या नाम होता है? रतौंधी। विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स रोग, ठीक है। विटामिन ई की कमी से होता है बांझपन। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये असुमेलित है ना, स्कर्वी जो है वो विटामिन सी की कमी से होता है, विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी, ठीक है। और विटामिन ए की कमी से क्या होता है? रतौंधी होता है, जिसको रात में दिखना कम हो जाता है इस रतौंधी रोग में। और स्कर्वी जो रोग होता है इसमें क्या होता है, मसूड़ों में, यानी कि दांतों में जो मसूड़े होते हैं, मसूड़ों में दिक्कत हो जाती है, दांतों में दिक्कत हो जाती है विटामिन सी की कमी से, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि आपका राइट आंसर क्या लग जाएगा, ए लग जाएगा, क्योंकि ये सुमेलित नहीं था आपका। इस तरह का क्वेश्चन भी आ सकता है। इसमें देखो आपको तीन चार क्वेश्चन एक साथ समझने को मिल गए हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एथेनॉल का सूत्र क्या है? देखो सूत्र एक ना एक पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में, तो सूत्र सारे एक बार देख के जाना आप लोग। एथेनॉल का सूत्र बता दो जल्दी से, बहुत बढ़िया। C two H five O H, C two H five O H ethanol का सूत्र होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह, दबाव बढ़ने से तरल पदार्थ का क्वथनांक क्या होगा? दबाव को बढ़ाओगे तो तरल पदार्थ के क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जवाब दीजिए। बढ़ेगा, घटेगा, अपरिवर्तित रहेगा या उपयुक्त सभी? जवाब देंगे तो दबाव बढ़ने से तरल पदार्थ का क्वथनांक क्या होगा? बढ़ेगा। आपको पता होना चाहिए क्या होगा, बढ़ेगा। प्रेशर कुकर वाला देखा है ना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माचिस में उपयोग किया जाने वाला पदार्थ है सफेद फॉस्फेट, लाल फॉस्फेट, सोडियम या मैग्नीशियम? तो ये आपका लाल फॉस्फेट रहता है, फॉस्फोरस, समझ गए। चलिए बी आंसर करने वाले फौजी राइट रहेंगे। ओम का नियम, देखो इस तरह का क्वेश्चन भी आपके सामने आ सकता है, शायद आया हुआ भी है, पीछे जीडी में ही आया हुआ था, हम्म जीडी के एग्जाम में ही मिला है ये। तो V is equal to I R, I is equal to V R, ये क्या सूत्र रहता है? सारे ऑप्शंस पढ़ लीजिए जल्दी से। तो V is equal to I R होता है, ओम का नियम आपको पता ही है, ठीक है। V वोल्टता को, I यहाँ पे विद्युत धारा को, और R जो है प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस को यहाँ पर डिनोट करता है ओम का नियम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सामान्यतः अवतल दर्पण द्वारा बना उल्टा प्रतिबिंब कैसा होता है? अवतल दर्पण के द्वारा बना उल्टा प्रतिबिंब की प्रकृति बतानी है। वास्तविक होता है, आभासी होता है, अदृश्य होता है या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, जल्दी से जवाब देंगे, अच्छे से सोच लीजिए। हाँ बहुत बढ़िया, वास्तविक होता है। अवतल दर्पण से जो उल्टा प्रतिबिंब बनता कैसा होता है? वास्तविक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, किसी गतिमान पिंड में क्या नहीं पाया जाता? नहीं को देख लेना, ये बीमारी करता है कि किसी गतिमान पिंड में क्या नहीं पाया जाता? गति, वेग, गतिज ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा? जवाब देंगे गति बिल्कुल पाई जाती है, वेग भी होता है, गतिज ऊर्जा भी होती है, क्या नहीं होता? स्थितिज ऊर्जा नहीं होती, ठीक है। चलिए डी ऑप्शन करने वाले साथी राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बायोलॉजी का क्वेश्चन है, कोशिका विभाजन से संबंधित प्रक्रिया है युग्मन, माइटोसिस, मेटाबॉलिज्म या उपयुक्त में से कोई नहीं? जवाब दीजिए। माइटोसिस की जो प्रक्रिया होती है वो कोशिका विभाजन से संबंधित है, बायोलॉजी वाली क्लास में देखना आप, बी ऑप्शन राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर जीवन किस पर निर्भर करता है? आयरन अणु पर, फास्फोरस अणु पर, कार्बनिक अणु पर या कैल्शियम के अणु पर? जवाब देंगे तो पृथ्वी पर जीवन जो है कार्बनिक अणु पर निर्भर करता है। सी ऑप्शन करने वाले साथी राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे बड़ा अंडा किस जीव का है? मुर्गी, मोर, शुतुरमुर्ग या कौवा? ये क्वेश्चन तो बचपन में बहुत बार देखा हुआ है, शुतुरमुर्ग का अंडा बहुत ही बड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ने वाला स्तनधारी जंतु है। उड़ने वाला स्तनधारी जंतु वेल, मुर्गी, चमगादड़ या कौवा? तो इसमें आपका चमगादड़ राइट आंसर रहेगा, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, चालक तार के दोनों सिरों के मध्य उत्पन्न विभवांतर किस उपकरण में मापा जाता है? कोई भी कंडक्टर वायर हो, ये मान लो कोई कंडक्टर वायर है, यहाँ पर V1 voltage है, यहाँ पर V2 voltage है, इन दोनों वोल्टेज के मध्य में जो पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि विभवांतर को हम मेज़र करते हैं तो वो कौन से उपकरण के अंदर होगा? अमीटर, वोल्ट मीटर, धारा नियंत्रक या सिस्मोमीटर? जल्दी से जवाब दीजिए। हाँ, बहुत बढ़िया। वोल्टेज आपको पता ही है, वोल्टेज यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस आप लोग मेजर कर रहे हो तो वोल्ट मीटर में रहेगा। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोने का यानी गोल्ड का प्रतीक चिन्ह क्या है, सिंबल क्या है? A U, A G, H G या पी बी? जवाब दीजिए जल्दी से। हाँ, तो ए यू जो है वो सोने का प्रतीक चिन्ह रहेगा। एच जी का भी पूछा जाता है, मरकरी है, और कई बार पी बी का भी पूछ लेते हैं, लेड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड NaCl होता है साधारण नमक, बेकिंग सोडा, धावन सोडा या नीला थोथा? जवाब दीजिए जल्दी से। सोडियम क्लोराइड NaCl साधारण नमक होता है जो आप यूज करते हैं घर में, साधारण नमक NaCl याद रख लेंगे। मस्तिष्क उत्तरदायी है शरीर का संतुलन बनाए रखने में, स्मरण शक्ति के लिए, चेतना के लिए, उपयुक्त सभी के लिए। आपको पता है ये सभी कार्य मस्तिष्क से यानी माइंड से कंट्रोल होते हैं, तो उपयुक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर लग जाएगा। जीएस के क्वेश्चन भी हो गए हैं, पंद्रह में से कितने क्वेश्चन जीएस में आपके राइट हुए एक बार बता देंगे, क्योंकि एग्जाम पास है, थोड़ा सा आइडिया लग जाए, ठीक है। अब यहाँ पे आ चुका है आपके सामने आपका गणित का पोर्शन। कुछ स्टूडेंट जो हैं फिर भी बोलते रहते हैं कि मैथ्स का जो है उसमें दिक्कत रहता है। देखो मैथ्स में दिक्कत नहीं रहेगी, इजी माइंड से करना सीखो, इजी तरीके से करो, आराम से, पर्याप्त टाइम होता है, साठ मिनट होती है, ठीक है, आराम से कर सकते हो। मैंने इतने धीरे धीरे बीच में आपसे बातें भी की है, इतना करने में ही मैं आराम से करवा दूंगी आपको। देखो चलो गणित आ चुकी है यहाँ पे। एक अर्धवर्त द्वारा परिधि पर बने कोण का मान क्या होता है? अब पहले आपको पता होना चाहिए अर्धवर्त किस तरह का होता है। ये होता है आधा वर्त आपका, ठीक है, क्या होता है आधा वर्त। अब क्या बोल रहा है कि परिधि पर बने कोण का मान क्या होता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अर्धवर्त द्वारा परिधि पर कोण किस तरह से बनेगा, ठीक है। तो ये देखिए, ये दो इसके कॉर्नर हैं, ठीक है, ये कॉर्नर आप परिधि पर मिलाओ, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो कोण बनता है कितने डिग्री का होता है, नब्बे डिग्री का। कितने डिग्री का, नब्बे डिग्री का। डायरेक्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समषटभुज के अंतः कोणों का योग होगा। समषटभुज, तो पहले तो आपको एक सूत्र पता होना चाहिए, मैंने बताया हुआ है आपको कि बहुभुज के अंतः कोणों के योग का क्या सूत्र होता है, बताया हुआ है ना, जल्दी से बत, बताएंगे, एक बार जवाब देंगे। क्या सूत्र होता है बहुभुज के अंतः कोणों के योग का सूत्र? ये होता है ना two N minus four इंटू में नाइन्टी, ये बताया है मैंने। अब टू का टू, एन का मतलब भुजाओं की संख्या, इसने क्या बोला, षटभुज, षटभुज का मतलब छह भुजाएं, ठीक है, छह भुजाएं माइनस चार और आगे क्या है नाइन्टी। एक एक स्टेप करके दिखा रही हूँ मैं, कमजोर स्टूडेंट है उनको भी आ जाएगा। छः दूनी बारह, बारह में से चार घटाएंगे, ठीक है, बारह माइनस चार और फिर यहाँ पे क्या है नब्बे, ठीक है, समझ गए। अब बारह में से चार माइनस कर दो आठ इंटू नब्बे, आठ में बहत्तर और एक जीरो सात सौ बीस, समझ गए। एक एक स्टेप किया है। अब जिसको अच्छे से मैथ्स आती है वो वहाँ पे एग्जाम में इतने स्टेप नहीं भी करे तो चलेगा। मैंने यहाँ पे इजी मेथड से बताया था कि सभी स्टूडेंट को आ जाए। डी ऑप्शन राइट रहेगा, मिल गया, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिया और पिया की आयु का अनुपात आठ अनुपात पाँच है। यदि दोनों की वर्तमान आयु का योग कितना है छब्बीस हो तो बताओ जिया की आयु क्या है। जिया की आयु पूछी है। देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आ जाए आपको क्या करना है, जिया की आयु पूछी है। देखो एक तो लड़की थी जिया, एक थी पिया। जिया का अनुपात कितना है आठ, पिया का कितना है पाँच। जिया वाला निकालना है ना तो ऊपर तो लिखो अनुपात आठ, बटे में लिखो योग। योग कितना हो गया आठ और पाँच तेरह, तो योग लिख लो बटे में तेरह। और यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है योग कितना है छब्बीस, यहाँ लिखो छब्बीस, काटो तेरह दूनी छब्बीस और आठ को दो से गुणा कर दो, आठ दूनी सोलह, मतलब जिया कितने साल की है सोलह साल की हो गई, ठीक है। सोलह ऑप्शन में क्या आप देख लो, ए ऑप्शन मिल रहा है, बिल्कुल राइट। इतना इजी तरह से काम हो जाता है। आर्मी का लेवल का क्वेश्चन ही है ये, इतना ही लेवल रहता है, कुछ दो तीन क्वेश्चन हार्ड लेवल के रहते हैं वो भी आगे आ जाएंगे, ये नॉर्मल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी परीक्षा में गोपाल ने तीस परसेंट अंक प्राप्त किए और वह पंद्रह अंकों से फेल हो गया। उसी परीक्षा में दूसरा लड़का था जिसका नाम था सुशांत और उसने चालीस परसेंट अंक प्राप्त किए जो कि उत्तीर्णांक से, मतलब जितने आपको पास होने के लिए चाहिए थे उस नंबर से बीस अंक अधिक है। तो बताओ परीक्षा का पूर्णांक क्या है, मतलब परीक्षा जो है टोटल कितने नंबर की है वो आपको बताना है। देखो जब भी परीक्षा का पूर्णांक पूछा जाए और इस तरह से दो लड़कों के आपको नंबर दिए हों तो इसमें एक ट्रिक लगती है कुल पूर्णांक ज्ञात करने की। कुल पूर्णांक ज्ञात करने की एक ट्रिक लगती है, क्या होती है उसमें ऊपर तो लिख देना अंकों का अंतर, ऊपर तो क्या आता है अंकों का अंतर, ठीक है, और बटे में यहाँ पे आ जाता है आपका प्रतिशत का अंतर, क्या आएगा प्रतिशत का अंतर, ठीक है, और गुणा में आपको क्या कर देना है सौ, गुणा में क्या कर दोगे सौ, ठीक है। चलिए अंकों का अंतर देखो, अब ये एक लाइन है, ठीक है, यहाँ पे मानो क्या है पासिंग मार्क्स, यहाँ पे क्या है पासिंग मार्क्स, ठीक है। अब इससे एक लड़के के तो कम आए हैं, इससे एक लड़के के बीस नंबर कम थे ना, एक बार देखना दोबारा, पंद्रह। एक के तो क्या है पंद्रह कम है और दूसरे के क्या है बीस ज़्यादा है, ठीक है। तो अब ये लाइन थी आपकी, एक के तो क्या हो गए पंद्रह कम और दूसरे के क्या हो गए बीस ज़्यादा। जब इनका अंतर करने जाओगे तो वो अंतर घटेगा नहीं। अब एक इस साइड जा रहा है, एक इस साइड जा रहा है, जब अपोजिट साइड हो जाती है तो उसको जोड़ दिया जाता है। तो 20 प्लस 15 हो जाएगा, ये जुड़ेंगे आपस में, इनका अंतर भी क्या होगा जुड़ेगा आपस में, क्योंकि अपोजिट साइड्स आपको समझ जाना चाहिए, करवाया हुआ है मैंने टॉपिक वाइज क्लास में, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या रख दोगे, अंकों का अंतर कितना हो गया 20 प्लस 15। अब प्रतिशत का अंतर तो वही रहेगा, एक के कितने परसेंट है तीस परसेंट, दूसरे कितने हैं चालीस परसेंट, चालीस और तीस का अंतर कर लेना, चालीस माइनस तीस, और गुणा में क्या है यहाँ पे सौ है, गुणा में क्या है सौ। अब इनको आराम से, ये पंद्रह है यहाँ पे, पाँच नहीं है पंद्रह, ठीक है पंद्रह थे ना, ये पाँच दिखा गया, ठीक है। तो ये गुणा में कर देना सौ। अब इनको क्या कर लो आपस में जोड़ लो, चलो अब इनको जोड़ लो, यहाँ पे कितना हो गया बीस और पंद्रह पैंतीस, चालीस में से तीस गया दस, गुणा में क्या है सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया, कितना आ गया पैंतीस गुणा दस तीन सौ पचास। ऑप्शन में है क्या, ढूंढो तीन सौ पचास जल्दी से, बिल्कुल है बी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा, मतलब परीक्षा तीन सौ पचास नंबर की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दो अंकीय संख्या के दोनों अंकों का योग, दो अंक की कोई संख्या है, दोनों अंकों का योग कितना है बारह, और इसके दोनों अंकों के बीच का अंतर कितना है छः है, ठीक है। दो संख्या मान लो, एक मान ली x प्लस वाई, दोनों अंकों का योग कर लिया, योग मतलब x प्लस वाई दोनों को जोड़ दिया, कितना योग है बारह। फिर क्या कर लिया अंतर कर लिया, मतलब x में से y क्या कर दिया माइनस कर दिया, अंतर कितना दिया हुआ है छः दिया हुआ है। अब क्या करो, इन दोनों समीकरण को सोल्व कर दो। सोल्व करेंगे विलोपन विधि से, y से y कट जाएगा, x और x कितना हो जाएगा टू एक्स, और बारह और छः कितना हो गया अट्ठारह, इस दो से इसको काट दो, x का मान कितना आ जाएगा दो नहीं में अठारह, तो x का मान आ गया कितना नौ। अब ये नौ मान कहीं पे भी पुट कर दो आप, आपके पास क्या मान आ जाएगा y का मान आ जाएगा। यहाँ रख देते हैं मानो, तो यहाँ पे x की जगह क्या रख दिया हमने नौ रख दिया, प्लस यहाँ पे y है बराबर में क्या है बारह, ये y यहाँ पे रहेगा, बारह में से नौ माइनस करेंगे कितना आ जाएगा तीन आ जाएगा। अब दो संख्या क्या आ गई नौ और तीन, तो अब ये नाइन्टी थ्री भी हो सकती है और ये थर्टी नाइन भी हो सकती है, है ना, नाइन्टी थ्री भी हो सकती है थर्टी नाइन भी। अब ऑप्शन में इनमें से नाइन्टी थ्री और थर्टी नाइन में से कोई एक दिया हुआ होता तो हम फिर भी वो कर देते, लेकिन यहाँ दोनों दिया हुआ है ऑप्शन में, मतलब कि हम निर्धारित नहीं कर सकते, तो ऑप्शन डी के साथ जाएंगे, निर्धारित नहीं किया जा सकता क्योंकि दोनों हो सकते हैं, कोई भी संख्या हो सकती है, नाइन्टी थ्री भी हो सकती है, थर्टी नाइन भी, क्योंकि यहाँ पे संख्या आई है नाइन और थ्री, समझ गए। चलिए डी ऑप्शन करने वाले साथी क्या रहेंगे, राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, कौन सा क्वेश्चन आ गया थर्टी सिक्स नंबर।
चालीस संख्याओं का औसत अट्ठाईस निकाला गया। चालीस संख्याएं हैं, औसत कितना निकाला? अट्ठाईस, ठीक है। परंतु बाद में पता चला कि एक संख्या थर्टी नाइन के स्थान पे, जो संख्या थर्टी नाइन थी उसकी जगह पे जल्दीबाजी में सेवेंटी नाइन पढ़ लिया गया। तो बताओ सही औसत क्या होगा? ऑप्शन आपको दे रखे हैं। देखो इसके मैं दो तरीके बताऊंगी, एक तो मैं आपको ट्रिक बताऊंगी और एक आपको मैं बेसिक से बताऊंगी, ठीक है। दोनों तरीके जल्दी से कर लेंगे। देखो आपको औसत कितना दिया हुआ है? अट्ठाईस। औसत कितना है आपके पास? अट्ठाईस। तो योग कितना हो जाएगा? योग कितना होता है? योग होता है औसत गुणा के अंदर टोटल संख्या। संख्या कितनी दी हुई है? चालीस। तो अट्ठाईस गुणा चालीस कितना हो जाएगा? इनको गुणा करोगे एक सौ बारह और ये जीरो आ जाएगी तो ग्यारह सौ बीस हो गया, ठीक है। चलो अब क्या बताया इसने कि अधिक जोड़ लिया गया। कितना जोड़ा? देखो सेवेंटी नाइन, ठीक है, सेवेंटी नाइन में से थर्टी नाइन कितना कितना आ जाएगा? चालीस, मतलब कितना ज़्यादा जोड़ दिया? चालीस ज़्यादा जोड़ दिया, ठीक है ना। पढ़ना तो था थर्टी नाइन, पढ़ लिया क्या? सेवेंटी नाइन, मतलब कितना ज़्यादा जोड़ा? सेवेंटी नाइन माइनस थर्टी नाइन, चालीस ज़्यादा जोड़ दिया। अब ये जो मान आया है क्या? ग्यारह सौ बीस, इसमें से चालीस माइनस कर दो, क्या कर दो? चालीस माइनस कर दो, कितना आ जाएगा? एक हज़ार अस्सी आ जाएगा। कितना आ जाएगा? एक हज़ार अस्सी। मतलब योग एक हज़ार अस्सी होना चाहिए था। ये तो क्या आ गया अपने पास? योग, जो राइट योग होना चाहिए था वो राइट योग आ गया। हमें पूछा है राइट औसत, सही औसत क्या है? हमें क्या पूछा है? सही औसत। ये सही योग आया था, आपको पूछा है सही औसत क्या है। सभी को समझ में आ रहा है? एक हज़ार अस्सी। संख्याएं कितनी थी? संख्याएं तो वही थी चालीस। अब इसको काट लो आप आराम से, इसको चार से काट दो, चार दूनी आठ और दो बच जाएगा यहाँ से, और चार सत्ते अट्ठाईस, सत्ताईस आ जाएगा। योग कितना आ जाएगा? सत्ताईस। सी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो रहा है। अब ये तो कर लिया आपने बेसिक से। अब इसका एक छोटा सा ट्रिक भी रहता है। ट्रिक क्या रहता है? ट्रिक याद रहे तो कर लेना, वरना बेसिक से करने में भी एक मिनट भी नहीं लगी। सही औसत का एक होता है ट्रिक, इसका सही औसत का आराम से अपने पास टाइम है, हम कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सही औसत क्या ट्रिक है? इसमें लिखोगे पहले तो पुराना औसत, क्या लिखोगे? पुराना औसत, ठीक है, और प्लस माइनस यहाँ पे लिखनी है आपको सही संख्या, क्या लिखोगे? सही संख्या क्या थी, और उसमें से आपको क्या करनी है? माइनस करनी है गलत संख्या, माइनस करनी है गलत संख्या, ठीक है, माइनस का निशान है ये। और बटे में यहाँ पे क्या आएगा? कुल संख्या, बटे में क्या आएगा? कुल संख्या। ये आपकी ट्रिक रहती है, ठीक है। अब जल्दी से इस ट्रिक के साथ भी आप कर सकते हो, ठीक है, आराम से कर लेना। कैसे? पुराना औसत कितना दिया हुआ है? अट्ठाईस, प्लस माइनस का प्लस माइनस, सही संख्या क्या थी? थर्टी नाइन, गलत संख्या क्या पढ़ ली? सेवेंटी नाइन, माइनस है ना, यहाँ माइनस लगा देना, ठीक है। बटे में कुल संख्या कितनी है? चालीस, ठीक है।
तो ये अट्ठाईस का यहाँ पे अट्ठाईस रह जाएगा। अब यहाँ पे ये प्लस माइनस का देखो, अब यहाँ पे आपको देखना है कि क्या निशान आएगा। अब थर्टी नाइन में से आप सेवेंटी नाइन करोगे तो ये कितना बच जाएगा आपके पास, चालीस बच जाएगा। वो भी किसका बचेगा, माइनस का। बटे में क्या है, पहले से चालीस है, ठीक है। अब चालीस से चालीस क्या कर दोगे, काट दोगे, कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। अट्ठाईस में से एक माइनस करोगे कितना आ जाएगा, सत्ताईस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सत्ताईस। तो चाहो तो इस जो ये ट्रिक होती है इससे भी कर सकते हो और या फिर आप बेसिक से भी कर सकते हो, सेम ही बात रहती है। तो सेवन ट्वेंटी सेवन यहाँ पे राइट आंसर आपका हो ही गया था, ये कर लिया था हमने सेवन ट्वेंटी सेवन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। पैंतालीस में भाग देना है आपको, ठीक है। इसको एक बार मैं मिटा देती हूँ थोड़ा सा, ठीक है, कर लिया। अब पैंतालीस में आपको भाग देना है इस संख्या का, भाग दीजिए जल्दी से, कोई खास बड़ी चीज़ नहीं है इसमें तो। चलो यहाँ पे दे लो पैंतालीस, भाग किसका देना है, zero point zero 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 nine, इतने ही नाइन, ठीक है। चलो अब एक दो तीन और चार संख्या के बाद में पॉइंट है ना, इस पॉइंट को हटाओ और ऊपर क्या लगा दो, इतने ही जीरो, एक दो तीन और चार लगा दिए। चलो अब इसको काट लो, नौ एकम नौ, नौ पाँच पैंतालीस, पाँच के आगे ये चार जीरो टिका दो, बस कुछ नहीं करना, ये आ गया। ऐसा भी एक क्वेश्चन आर्मी में मिल जाता है आपको। तो पाँच के आगे चार जीरो कहाँ पे हैं, ये रहे, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जल्दी से। पी क्यू तथा आर तीन आदमी हैं, किसी कार्य को क्रमशः छः नौ और अठारह दिन में कर सकते हैं, ठीक है। तीनों को कुल कार्य करने के लिए सात सौ बीस रुपए की मजदूरी मिलती है। तो बताओ क्यू की मजदूरी क्या है, ठीक है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आ जाए सीधा ऐसे लिख लेना, क्या करना, सीधा इस तरह से लिखना। देखो यहाँ पे ऐसे लिखना पी क्यू और आर, इनके मध्य लगा लेना अनुपात, ठीक है। अब ये कितने कितने दिन में काम कर रहे हैं, छः नौ और अठारह, कितना काम है, छः नौ और अठारह। यहाँ पे लिखो छः नौ और अट्ठारह, ये कर लेते हैं। एक दिन का काम निकालेंगे तो एक बट्टे छः, एक बट्टे नौ, एक बट्टे अट्ठारह, ठीक है। ये इनका अनुपात हो गया। अब इनको सही अनुपात में अपने को करना है। सही अनुपात में करने के लिए देखो इन, इनको अठारह से मैं गुणा करा दूँ तो सही अनुपात में आ जाएंगी। एक बार ये सही नहीं दिखा गया यहाँ पे। चलो इनको मैं अठारह अठारह से गुणा करवा दूँ यहाँ पे तो इनका अनुपात सही हो जाएगा ना, क्योंकि हमको सिंपल अनुपात में लिखना है इनको, ठीक है। तो इसको काट लो, छः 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 बारह, छः तीन अठारह, नौ दूनी अठारह, अठारह एकम अठारह, तो कितना आ गया, तीन अनुपात दो अनुपात एक। ये आपका यहाँ पे अनुपात आ गया, सही अनुपात अब आपका आ गया। ये पहले एक एक का था, सही बटे में था, इसको हमने राइट अनुपात में कर लिया। अब देखो अब क्या इनका योग कर लो, अनुपातों का योग कितना हो जाएगा, तीन और दो पाँच और एक छः, योग कितना आ गया छः। आपको निकालनी है क्यू की मजदूरी, किसकी निकालनी है, क्यू की। क्यू का अनुपात कितना है दो, ऊपर तो लिखो दो, बटे में आ जाएगा योग कितना है छः, ठीक है।
पैसे कितने थे वो 720 थे ना, अब इनको काट लो, कुछ नहीं है, इसको काटोगे इससे तो छः एकम छः, दो बचेगा बारह, छः दूनी बारह और जीरो, बारह को दो से गुणा करोगे बारह दूनी चौबीस और एक जीरो, दो सौ चालीस रुपये। यानी क्यू को दो सौ चालीस रुपये मिलते हैं। दो सौ चालीस ऑप्शन में है क्या? बिल्कुल है, एकदम इजी, एक एक स्टेप आपको बताया है, बहुत बढ़िया। डी ऑप्शन करने वाले साथी राइट हैं, एक एक स्टेप बताया है, आराम से कर सकते हैं अपने, कोई जल्दीबाजी नहीं है, आराम से पेपर हो जाएगा, पूरा टाइम मिलता है आर्मी पेपर में। एक 500 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, ठीक है, रेलगाड़ी जो है, ठीक है, ये रेलगाड़ी मान लो, रेलगाड़ी की खुद की लंबाई कितनी है? 500 मीटर। कितनी है? 500 मीटर। बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है, तो बताओ वह 800 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार कर लेगी? ठीक है, तो कुल दूरी कितनी हो गई? पहले तो देखो कुल दूरी 800 मीटर लंबा तो क्या है प्लेटफॉर्म, 500 मीटर रेलगाड़ी की खुद की लंबाई है, टोटल दूरी कितनी हो गई? 500 प्लस 800 कितनी हो गई? 1300 मीटर। 1300 मीटर की तो कुल दूरी हो गई, देख लिया ना आपने, 800 और 500 कुल दूरी कितनी की हो गई? कुल दूरी यहाँ लिख लो, कुल दूरी कितनी हो गई? 1300 मीटर, 800 प्लस 500। अब यहाँ पर आपको क्या निकालनी है? पहले तो निकालनी पड़ेगी चाल, पहले तो चाल निकाल लो, क्योंकि चाल किस में है? किलोमीटर प्रति घंटा में दी हुई है। चाल किस में दी हुई है? किलोमीटर प्रति घंटा में, और यहाँ पे चीज़ें किस में है? मीटर में। तो पहले जो किलोमीटर प्रति घंटा है ना, इसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर लो और उसके बाद में समय निकाल लेना, वो आपके लिए इजी हो जाएगा। ठीक है, इसको करो, बेहतर है ना, बेहतर को आप मीटर प्रति सेकंड में चेंज करोगे तो क्या करना पड़ेगा? पाँच बटे अठारह से गुणा करना, बताया हुआ है मैंने आपको पहले। अब इसको काट लो, कितना आ जाएगा यहाँ पे देखो, बीस आ गया क्या? हाँ बीस आ जाएगा, बीस मीटर प्रति सेकंड, बीस मीटर प्रति सेकंड यहाँ पे आपके लिए आ जाएगा। चलो ये आपके पास क्या आ गई? चाल आ गई। क्या आ गई? चाल आ गई। दूरी आपके पास है ही। अब समय निकाल सकते हो, आराम से निकाल सकते हो, समय निकालो तो जल्दी से। समय क्या हो जाएगा? समय का सूत्र बताया हुआ है, दूरी बटे चाल। क्या सूत्र होता है फौजियों, जल्दी से जवाब दो। दूरी बटे चाल, दूरी कितनी थी? तेरह सौ, तेरह सौ थी अपनी, और चाल कितनी आई है यहाँ पे? बीस आई है। इसको काट लिया, इसको इससे काट दो यहाँ पे, दो छिके बारह, दो पाँच दस, पैंसठ, पैंसठ सेकंड, पैंसठ सेकंड उत्तर मिल रहा है क्या? बिल्कुल मिल रहा है। ये देखिए पैंसठ सेकंड में वो उस प्लेटफॉर्म को पार कर लेगी वो रेलगाड़ी। पैंसठ सेकंड बी ऑप्शन करने वाले साथी राइट रहेंगे। एक तो देखो स्क्रीन पे लिखने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, आप आराम से कॉपी के अंदर करोगे आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई राशि पाँच वर्ष में दो गुनी हो जाती है तो बताओ वह कितने वर्ष में पाँच गुनी हो जाएगी?
देखो एक बार मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ कि हज़ार क्वेश्चन तो जीके के करवा चुके हैं, ठीक है। उसके अलावा अब जीके और जीएस के 500 500 क्वेश्चन और लिए हैं, वो भी देव सर करवा रहे हैं। वो क्वेश्चन एक बार ज़रूर पढ़ लेना, उनमें से आपको एग्जाम में मिल ही मिल सकता है, तो वो क्वेश्चन भी आप लोग ज़रूर पढ़ना। क्लास देखें, अगर जो स्टूडेंट नए हैं सब्सक्राइब कर लें एक बार, ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाए, और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें ताकि कुछ भी इंपॉर्टेंट आपको सूचना रहे वो आपको टाइम पे मिल जाए। तो चालीसवां क्वेश्चन आपके सामने, कोई राशि है, हमें नहीं पता कितनी राशि, कोई राशि है पाँच साल में दो गुनी हो गई और कितने वर्ष में वह पाँच गुनी हो जाएगी, ये आपको बताना है, ठीक है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आए आपको कुछ भी नहीं करना, आपको एक शानदार सी ट्रिक लगानी है। क्या ट्रिक लगानी है, आपको एक सूत्र लिखना है, मैं आपको बता रही हूँ, N one minus one upon T one is equal to N two minus one upon T two. ये सूत्र लिखोगे आप, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। एन वन का मान कितना है, एन वन का मान मतलब होता है कि कितनी गुनी हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना है दो, ठीक है। एन वन का मान, ये सूत्र है, एन वन का मान कितना हो गया दो गुनी तो दो, ठीक है, माइनस वन तो minus one upon T one कितना टाइम लगा पाँच साल का, ठीक है, बराबर का बराबर एन टू कितनी गुनी हो जाएगी, पाँच गुनी होनी चाहिए, ठीक है। तो एन टू का मान कितना है पाँच। अब इसके बाद में माइनस वन का माइनस वन सूत्र में है ही, टी टू की जगह आपको टी टू ही लिखना पड़ेगा क्योंकि टी टू का मान आपको ज्ञात करना है कि कितने साल में पाँच गुनी हो जाएगी, ये क्वेश्चन पूछा है, तो टी टू का मान आपको ज्ञात करना है। अब देखो मैंने ये यहाँ समझाने के लिए आपको माइनस वन भी लगाया, आप डायरेक्ट दो में से एक घटा के एक लिख सकते थे, तो दो में से एक घटाया एक, बटे में क्या है पाँच, पाँच में से एक घटाया चार, बटे में क्या है टी टू। अब इनका क्रॉस मल्टीप्लाई वज्र गुणा कर दो तो टी टू बराबर, ये मैं लाइन खींच रही हूँ, टी टू बराबर ये कितना हो गया पाँच चौके बीस, टी टू का मान कितना आ गया बीस, तो बीस वर्ष यानी बीस साल में जो है वो पाँच गुनी हो जाएगी। ऑप्शन मिल रहा है क्या? बिल्कुल मिल रहा है, क्यों नहीं मिलेगा, इतने होशियार हो तुम लोग। बी ऑप्शन क्या हो गया, राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये आपको सोल्व करना है, ये क्या करना है आपको सोल्व करना है। अब देखो जब भी ऐसे पॉइंट वॉइंट वाले सवाल आ जाएं, इनको गुणा भाग करने मत बैठ जाना, इनको गुणा भाग करोगे बहुत टाइम लग जाएगा, इतना टाइम नहीं है हमारे पास। इनको ए मान लो, इसको ए मान लो, ए मान लो, इसको बी, बी, इसको ए, इसको बी। अब देखो ए और ए क्या हो गया, ए की स्क्वायर, बी माइनस का माइनस, बी और बी क्या हो गया, बी की स्क्वायर बटे में A minus B, A minus B, ये आ गया। मैंने वैल्यू पुट की और कुछ नहीं किया। अब देखो ए माइनस बी की स्क्वायर, इसका सूत्र पड़ा हुआ है आठवीं क्लास में, क्या था, A plus B ए माइनस बी, यही सूत्र था। बटे में क्या चल रहा है अपना, ए माइनस बी चल रहा है। ए माइनस बी से ए माइनस बी कट गया, क्या बचा, ए प्लस बी, यही बचा। अब ए का मान क्या है, तीन पॉइंट एक नौ, और बी का मान क्या है, एक पॉइंट आठ एक, यही मान है। इन दोनों मान को जोड़ दो, नौ और एक कितना हो गया, जीरो हासिल एक और पाँच, पाँच पॉइंट जीरो जीरो आएगा, मतलब पाँच ही उत्तर है। मतलब क्या है, पाँच ही उत्तर है, पाँच उत्तर है क्या, बिल्कुल पाँच पॉइंट जीरो मतलब पाँच ही है। ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। इस तरह से आप लोग कर सकते हो आराम से, कोई समस्या नहीं है। अब ऐसे क्वेश्चन आए तो वो मैंने आपको समझाने के लिए आपको यहाँ पे ए और ये करके बताया है। आप डायरेक्ट सोच सकते हो यहाँ पे ये सूत्र लगेगा, ए माइनस ए बी से ए माइनस बी कट जाएगा, ए प्लस बी मतलब कि सीधा इन दोनों को जोड़ देते हैं। अब सीधा ये क्वेश्चन देखोगे तो आपके दिमाग में आ जाएगा कि इनको जो-, जोड़ना ही है लास्ट में, ए माइनस बी से ए माइनस बी कट जाएगा, तो आप एक सेकंड में उत्तर कर सकते हो इसका। चलो 42 क्वेश्चन में आते हैं। यहाँ पर दो समीकरण आपको दी हुई है, एक्स और वाई का मान आपको ज्ञात करना है। यहाँ पे बहुत जगह है हमारे पास, यहाँ पे हम लिख लेंगे अभी, ठीक है। क्या है, two y minus four x is equal to twenty five, twenty four, और यहाँ पे क्या है, फोर प्लस, इसको देखो ये बराबर होगा तभी कटेगा, बराबर होगा तभी कटेगा। ये जो समीकरण है ना, इसको दो से गुणा करवा दो, इसको पूरी को किससे गुणा करवा दो, दो से गुणा करवा दो, क्योंकि हमें बराबर करके काटना पड़ेगा। इसको दो से गुणा कराएंगे कितना होगा, दो वाई प्लस दो तिया छः, तो छः एक्स हो गया, और दो साते चौदह। तो यहाँ पर ये समीकरण आ जाएगी। अब मैं इस समीकरण को यहाँ पे लिख रही हूँ, तो two y plus six x is equal to fourteen, ठीक है। आप ट्राई किया करो कि कोई ना कोई संख्या वाई वाली या एक्स वाली उसको बराबर बना दो। अब मैंने इसको बराबर बना दिया। अब देखो यहाँ पे निशान इनके मैं चेंज कर लेती हूँ, प्लस था तो माइनस, प्लस है तो माइनस, और प्लस है तो माइनस, चेंज कर दिया मैंने निशान इनका। विलोपन विधि लगाते हैं, निशान चेंज करते हैं, बताया हुआ है आपको। टू वाई से टू वाई कट गया। अब देखो माइनस का ये और ये माइनस का माइनस माइनस वाले आपस में जुड़ जाएंगे, तो माइनस का छः और चार दस एक्स आपके सामने आ गया। एक एक स्टेप बता रही हूँ मैं आपको। अब ये चौबीस किसका है, प्लस का है, कोई निशान नहीं लग रहा, मतलब प्लस का है। ये चौदह किसका है, माइनस का। अब चौबीस में से चौदह माइनस करो दस, दस से दस क्या हो जाएगा, कट जाएगा, क्या बचेगा यहाँ पे, एक बचेगा, क्या बचेगा, एक बचेगा, ठीक है। और ये माइनस इधर चला जाएगा, x is equal to minus one, x का मान कितना आ गया, माइनस वन। कोई भी समीकरण में ये मान रख दो, इसमें रख दो, यहाँ पे x की जगह क्या रख दो, माइनस वन रख दो, x की जगह यहाँ माइनस वन रखोगे तो टू वाई का तो टू वाई, ये माइनस माइनस क्या हो जाएंगे यहाँ पे जाके प्लस हो जाएगा, प्लस, ठीक है। प्लस का कितना आ गया यहाँ पे चार, प्लस का कितना आ गया चार, बराबर में कितना है चौबीस, टू वाई का टू वाई, ये चार इधर प्लस का इधर जाए किसका आ जाएगा माइनस का, टू वाई का टू वाई, चौबीस में से चार माइनस करोगे कितना आ गया बीस, इस दो से इसको काटोगे कितना आ जाएगा दस, तो y का मान कितना आ जाएगा आपके पास दस, y का दस, x का माइनस एक।
कौन सा ऑप्शन आपको मिल रहा है, जल्दी से देख के बताओ। ए मिल रहा है क्या? माइनस एक और दस, ए ऑप्शन करने वाले फौजी राइट रहेंगे, ठीक है। कर लिया होगा, हाँ बहुत जल्दी कर लेते हो आप लोग, चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी थ्री, चौंसठ की पावर दो बटे तीन है, इसका मान आपको ज्ञात करना है, जल्दी से ज्ञात कर दो अभी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चौंसठ को आपको पता है, चौंसठ को हम चार की घात तीन लिख सकते हैं, क्योंकि चार गुणा चार गुणा चार, चार चौक सोलह, सोलह चौके चौंसठ होता है। अब बराबर, और ऊपर अपने को क्या दिया है, दो बटे तीन दिया है, क्या दिया है, दो बटे तीन, ठीक है। अब तीन से तीन ये कट जाएगा, चार की पावर कितना बचेगा, दो, मतलब चार गुणा चार कितना हो गया, सोलह, सोलह उत्तर आ जाएगा। सोलह ऑप्शन में क्या बिल्कुल अभी ऑप्शन करने वाले साथी राइट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये करने में थोड़ी सी जगह चाहिएगी, यहाँ कर लेंगे, ठीक है। देखो टेन चार डिग्री, टेन तियालीस डिग्री, टेन सैंतालीस डिग्री और टेन छियासी डिग्री है। देखो पहले तो एक काम करो, जिनके मध्य संबंध बन सके उनको पास पास लिख लो। तो यहाँ पे हम करेंगे टेन चार डिग्री और ये टेन छियालीस है ना, इस ये छियासी है ना, इसको पास में लिख लेंगे, टेन छियासी डिग्री इसको पास लिख लिया, और इन दोनों को पास लिख लेंगे, टेन सैंतालीस डिग्री और टेन तियालीस डिग्री, इनको पास पास लिख लिया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब क्या काम करो, देखो टेन चार का तो चार पड़ा रहने दो, टेन चार का तो चार पड़ा रहने दो। अब देखो इस छियासी को क्या लिख सकते हो आप, इस छियासी को, एक मिनट सॉरी मैंने कोट टेन लिख दिया क्या, हाँ चलो, इस छियासी को आप लिख सकते हो, एक मैं लिखती हूँ नब्बे माइनस चार, नब्बे डिग्री माइनस चार डिग्री लिख सकते हो, क्योंकि नब्बे में से चार घटाते तो छियासी आता है, कोई दिक्कत नहीं है, लिख दिया। अब देखो इसको करते हैं हम टेन फोर्टी सेवन है और इसको हम करें तो इसको हम लिख सकते हैं टेन नब्बे माइनस फोर्टी सेवन, टेन नब्बे minus forty seven forty three होता है, फोर्टी थ्री की जगह टेन नब्बे माइनस फोर्टी सेवन लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलो ऐसे लिख लिखा है, समझ नहीं आया क्या, छियासी है, छियासी की जगह नब्बे माइनस चार लिख सकते हैं, एक ही बात है। तियालीस है, इस तियालीस की जगह नब्बे माइनस सैंतालीस लिख सकते हैं, सेम ही बात है, तियालीस आ जाएगा, ठीक है। एक एक को चेंज करना, दोनों को चेंज नहीं करना। यहाँ पे चार ऐसे का ऐसे रखा है, सैंतालीस वाला यहाँ पे ऐसे का ऐसे रखा है, एक एक को चेंज किया है, ठीक है। अब देखो टेन चार का तो चार यहाँ पे पड़ा है, चार डिग्री। अब टेन नब्बे माइनस थीटा एक सूत्र होता है, यहाँ पे देखो टेन नब्बे माइनस थीटा, ये क्या होता है, कोट थीटा, क्या होता है, कोट थीटा, ठीक है। तो यहाँ पे टेन नब्बे माइनस चार क्या हो जाएगा, कोट चार, क्या हो जाएगा, कोट चार। अब यहाँ पे टेन सैंतालीस का टेन सैंतालीस आपके पास पड़ा है और टेन नब्बे माइनस सैंतालीस क्या हो जाएगा, कोट सैंतालीस, क्या हो जाएगा, कोट सैंतालीस, समझ गए। अब देखो टेन चार का चार पड़ा रहने दो, इसके साथ कोई छेड़खानी नहीं करनी। कोट का सूत्र होता है, देखो कोट थीटा का सूत्र होता है एक बटे टेन थीटा, ये एक दूसरे के उल्टे होते हैं। कोट थीटा को हम लिख सकते हैं एक बटे टेन थीटा, तो एक कोट चार को लिख सकते हैं एक बटे टेन चार। टेन सैंतालीस यहाँ पे पड़ा ही है आपका, कोई समस्या नहीं है। अब यहाँ पे क्या था, कोट सैंतालीस, कोट सैंतालीस की जगह क्या लिख सकते हैं, एक बटे टेन सैंतालीस। ये ट्रिग्नोमेट्री वाली क्लास देखना, जिसने नहीं दिखी उसको सूत्र वगैरह याद नहीं होंगे, ठीक है, तो वो क्लास देख लेना आप, सर ने बनाई हुई है बहुत ही शानदार क्लास। अब देखो टेन चार से टेन चार कट गया, टेन सैंतालीस से टेन सैंतालीस कट गया, कितना मान आ गया एक, कितना मान आ गया एक, जीरो मत कर देना, ठीक है। टेन से टेन काटा, एक बार भाग जाएगा ना, इसका भी एक बार जाएगा, तो एक गुणा एक गुणा एक कितना हो जाएगा एक, एक उत्तर आएगा। अब देखो इतना बड़ा सवाल, उत्तर कितना आया एक, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अब अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री वाली क्लास आपने ध्यान से देखी हो तो आपको इतनी बड़ी राम कहानी करने की ज़रूरत ही नहीं होती। आप मन मन में सोचते कि ये चार और ये छियासी के बीच में रिलेशन है, ठीक है, मतलब ये कितना हो जाएगा, एक बन जाएगा बाद में। इस तियालीस और इस सैंतालीस के बीच में रिलेशन है, ये कितना बन जाएगा, एक बन जाएगा। सबके बीच में गुणा का निशान है तो एक गुणा एक गुणा एक, उत्तर कितना आएगा, एक आएगा। अगर ट्रिग्नोमेट्री के ये रिलेशंस आपको याद होते जो मैंने यहाँ पे करके दिखाए हैं, तो आप एक सेकंड नहीं लगाते, आपको देखते ही पता चल जाता कि एक उत्तर आ रहा है। कितना उत्तर आ रहा है, एक। तो बी ऑप्शन करने वाले फौजी क्या हैं, राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि खंबे की छाया की लंबाई इसकी ऊंचाई की रूट तीन गुनी है तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या होगा, ये आपको बताना है। क्या बताना है, सूर्य का उन्नयन कोण बताना है, ठीक है। तो ऐसे जो क्वेश्चन आए उनमें एक त्रिभुज बना लिया करो। ये क्या है, एक त्रिभुज है, इस टाइप एक त्रिभुज बना लो, ठीक है। इसको मान लो ए, इसको मान लो बी, इसको मान लो सी, ठीक है। अब क्या, खंबे की छाया की लंबाई इसकी ऊंचाई की रूट तीन गुनी है। अब ऊंचाई ये होती है, ऊंचाई क्या होती है, ये ये अपने को पता नहीं कितनी है, इसको हमने मान लिया एक्स, क्या मान लिया एक्स, और छाया कितनी है एक्स की रूट तीन गुनी, तो एक्स को किससे गुणा कर दिया, रूट तीन से गुणा कर दिया, ठीक है। चलो अब यहाँ पे क्या मान लिया, ये कोण थीटा, ये कोण क्या मान लिया थीटा, जो हमको निकालना है, क्या करना है, निकालना है। अब देखो आपने एक सूत्र या जो ट्रिक पढ़ी होगी बचपन में, क्या ट्रिक थी वो, लाल बटे कक्का वाली ट्रिक पढ़ी है ना, लाल बटे कक्का, ये ट्रिक पढ़ी हुई है, ठीक है। अब देखो आपको दो चीज़ें क्या चाहिए यहाँ पे, एक तो ऊंचाई वाली जिसको हम क्या बोलते हैं, लंब बोलते हैं, ऊंचाई वाली यानी कि जिसको हम लंब बोलते हैं, एल फॉर लंब, ठीक है। और एक चाहिए आपको यहाँ आधार वाली, ये क्या है, बेस ही तो है आधार, ठीक है। तो ये आधार वाली एल बटे ए चाहिए, एल बटे ए किसमें मिल रहा है आपको, इसमें मिल रहा है ना, ये एल बटे ए। हम क्या मानते थे बचपन में, एकदम इजी बता रही हूँ, साइन कोस टेन, ये किसका सूत्र होता था, टेन का होता था, एल बटे ए, क्योंकि हमें तो हमारे पास यही चीज़ें हैं ना, एक तो एल है, एक हमारे पास ये है आधार है, ठीक है, एल फॉर लंब, ए फॉर आधार, ठीक है। तो ये लंब और आधार, तो ये एल बटे ए आपने टेन निकाल लिया। अब कुछ नहीं करना आपको, टेन थीटा, टेन थीटा बराबर एल बटे ए। एल का मान क्या है? ए बी, ए बी यानी कि एक्स, एल का मान कितना है? ए बी यानी कि एक्स, और ये नीचे आधार का मान कितना है? बी सी यानी कि एक्स बटे रूट थ्री, बी सी यानी कि एक्स बटे रूट थ्री। अब एक्स से एक्स तो क्या हो गया? कट गया। ऊपर क्या बचा यहाँ पे? टेन थीटा का मान क्या बचा? एक, ऊपर क्या बचा? एक, एक बटे रूट तीन ये माना गया। अब आप ये चीज़ सोचो, टेन के मान आपको पता होने चाहिए। अब इसके लिए टेन के मान पता होने चाहिए। एक बटे रूट तीन टेन में किसका मान होता है? सारणी याद होनी चाहिए, जिसको सारणी याद नहीं है वो एक बार सारणी वाली क्लास देख लेना तो आपको याद हो जाएगी। एक बटे रूट तीन किसका मान होता है? मुझे तो याद है कि ये रूट तीस का मान, सॉरी तीस डिग्री का मान होता है। किसका मान होता है? तीस डिग्री का मान होता है एक बटे रूट तीन। तो मैं तो डायरेक्ट कर दूंगी, जिसको याद नहीं है वो कैसे करेगा, इसलिए आपको याद रख लेना। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? राइट हो जाएगा। चलो अब यहाँ पे मैथ के क्वेश्चन सही हो, हो गए हैं आपके सारे, पंद्रह क्वेश्चन पूरे सही कर लिए हैं। पंद्रह में से आप लोगों ने कितने राइट किए थे वो बताएंगे ईमानदारी के साथ। मैथ में सामान्य बुद्धिमत्ता रीजनिंग आ चुकी है आपकी। ए बटे जेड, बी बटे वाई, सी बटे डब्ल्यू, डी बटे टी, इनमें कोई रिलेशन है, इसके अकॉर्डिंग आगे वाला रिलेशन आपको बताना है। देखो ए में अपने एक जोड़ते हैं, ए में क्या जोड़ते हैं? एक जोड़ते हैं तो बी आ जाता है। बी में एक जोड़ते हैं सी आता है। बी और सी में एक जोड़ते हैं डी आता है। डी में एक जोड़ोगे क्या आ जाएगा? ई आ जाएगा। जेड में एक माइनस करते हैं वाई आता है। वाई में दो माइनस करना पड़ेगा यहाँ पे तो डब्लू आता है। डब्लू में फिर कितने माइनस करेंगे? तीन माइनस करेंगे तो टी आ जाएगा। ऐसे ही टी में चार माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? पी आ जाएगा, यानी कि ई बटे पी, ई बटे पी, ई आ गया, पी आ गया, ई बटे पी। ऑप्शन है क्या? बिल्कुल है, बी ऑप्शन में ई बटे पी मिल रहा है, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पी एस टी पचपन यहाँ पे इसका कोड दिया हुआ है, और एन पी आर किसका? एन पी आर इसका कोड यहाँ पे आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो एक बार ऐसे लिख लो इनको, पी एस टी, ठीक है, पी एस टी कोड कितना है आपके पास? पचपन। पचपन कैसे आया पहले तो आपको ये सोचना है। तो इसके लिए मुझे तो ये याद है कि अल्फ़ाबेट कौन सा कितने नंबर पे आता है, जिसको याद नहीं हो वो एक बार लिख लेना कॉपी में, रफ कॉपी आपको जो पेपर रहता है रफ काम उसमें आप कर लिया करो, ठीक है। तो पी का मान कितना होता है? सोलह, क्योंकि पी सोलह नंबर पे आता है। एस कितने पे आता है? उन्नीस पे। टी कितने पे आता है? बीस पे। इन सबको ऐड कर दो, सोलह उन्नीस प्लस बीस कितना हो गया? पचपन आ गया। मतलब ऐसे ही आपको एन पी आर का मान रखना है, एन पी और आर. एन का मान चौदह नंबर पे आता है, पी कितने पे आता है? सोलह पे, आर कितने पे आता है? अट्ठारह पे। इन सबको जोड़ दो आपस में, कितना आ गया? जोड़ना एक बार, फोर्टी एट आ रहा है क्या? फोर्टी एट। चलो बहुत बढ़िया, तो फोर्टी एट आपको ऑप्शन में मिल रहा है, बी बिल्कुल मिल रहा है, ए ऑप्शन क्या रहेगा, राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ए व बी भाई हैं तथा सी व डी बहनें हैं, ठीक है। देखो ऐसे लिख लो, यहाँ पे कर लेते हैं, ए और बी क्या हैं, भाई हैं, ए और बी क्या हैं, भाई। सी और डी क्या हैं, बहनें हैं, ये क्या हैं, बहनें, ठीक है, यानी दोनों लड़कियां हैं और ये ऊपर वाले दोनों लड़के हैं। अब क्या कह रहा है, ए, ए का लड़का डी, ए का लड़का डी का भाई है, तो बी और सी में क्या अंतर है। ए का लड़का डी का भाई है, तो देखो ए का लड़का करो पहले, ये मानो कोई क्या है, ए का लड़का, ये क्या है, ए का लड़का, ये किसका भाई है, डी का, किसका भाई है, डी का भाई है, ठीक है। तो आपको बताना है कि सी, बी और सी में क्या संबंध है, क्या बताना है, बी और सी में क्या संबंध है। तो देखो साफ साफ ये आप क्या किया करो, खुद पर लेके देख लिया करो, बहुत ही इजी हो जाता है आपके लिए। अब देखो ए का लड़का ये क्या हो गया, डी का भाई हो गया, और डी और सी खुद क्या है, बहनें हैं, तो मतलब डी का, डी का बी क्या लगा, डी का बी चाचा लगा, मतलब ये दोनों बहनें हैं तो सी का भी क्या लगेगा, चाचा लगेगा, सी का भी चाचा लगेगा। क्यों, क्योंकि डी का चाचा लग रहा है बी, तो ये सी का भी चाचा लगेगा, क्योंकि डी और सी भी क्या है, आपस में बहनें हैं, तो बी सी का क्या है, चाचा है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके पास, राइट हो जाएगा। ऐसे सवाल खुद पे लेके देख लिया करो और इजी हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुरेंद्र ए बिंदु से दक्षिण दिशा में एक किलोमीटर चलता है, ठीक है। ये मान लेते हैं कौन है, सुरेंद्र है, ये कौन है, सुरेंद्र। ये क्या करता है, दक्षिण दिशा में, दिशा पता होनी चाहिए, इधर होती है यहाँ पे आपकी पूर्व, ये होती है पश्चिम, ये होती है उत्तर और ये होती है दक्षिण। अब दक्षिण में चला, एक किलोमीटर चल लिया मान लो, चलो अब क्या किया उसने, वह बाएं मुड़कर, क्या किया उसने, बाएं मुड़कर एक किलोमीटर चला। अब वो दक्षिण में आ चुका है, अब वो कहाँ आ चुका है, दक्षिण में आ चुका है। अब उसका हाथ इस तरफ है, बायां हाथ जो है, अब वो बाएं हाथ की तरफ मुड़ा और एक किलोमीटर चला। कितने किलोमीटर, एक किलोमीटर चला। अब वह पुनः बाएं मुड़ेगा, मतलब उसका बायां हाथ इधर है, पुनः बाएं मुड़ेगा और कितने किलोमीटर चला, वापस एक किलोमीटर चला। मतलब अब यहाँ पहुंच गया वो, उसका मुंह उधर है। अब उसका मुख किस दिशा में है बताना है। अब वो इधर चला था तो उसका मुख ऊपर की तरफ है, ऊपर क्या है, उत्तर है, ऊपर क्या है, उत्तर। तो ऑप्शन मिल रहा है क्या, ए ऑप्शन मिल रहा है, बिल्कुल राइट है, ए ऑप्शन आपका राइट लग जाएगा, ठीक है। इजी सा क्वेश्चन था, यहाँ पे आपको डिस्टेंस भी पूछ सकता था तो आप कर सकते हैं। पेन जिस प्रकार कवि से संबंधित है, सुई किससे संबंधित होगी।
देखो कवि के लिए सब कुछ पेन ही होता है, तो और सुई किससे संबंधित है ये आपको बताना है जल्दी से। धागा, बटन, दर्जी या सिलाई, जवाब देंगे। देखो दर्जी जो होता है वो सुई से ही सिलाई करता है, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, दर्जी एंड टेलर जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। पचास क्वेश्चन कर लिए हैं, आराम से बातें करते करते भी किया है, बेसिक और ट्रिक के साथ भी किया है, आराम से क्वेश्चन हो गया और पर्याप्त टाइम भी बच गया। तो आप इस तरह से जो है अपना पेपर लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई और क्वेरीज रहे, समस्या रहे तो वो भी बता सकते हैं, आप कॉल कर सकते हैं, डायरेक्ट कॉल कीजिए क्योंकि एग्जाम में जो अब टाइम नहीं बचा है, कॉल आप कर सकते हैं हमको। और बुक वगैरह चाहिए, ई बुक्स मैंने आपको बता ही दिया, ट्वेंटी और थर्टी रुपीज़ में आपके लिए रखी हुई है, ज़्यादा चार्जेस भी नहीं लेते हैं। वो ई बुक से आप लास्ट टाइम में पढ़ाई कीजिए, जल्दी जल्दी रिवीजन कीजिए। और थैंक यू सो मच. एक बार भारत माता की जय बोल देंगे और पचास में से स्कोर बताएंगे, पचास में से कितने स्कोर फौजियों आपने किए हैं, जल्दी से जवाब देंगे कमेंट बॉक्स में ईमानदारी के साथ। सभी को all the best, thank you so much for watching our YouTube channel, thank you.